अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं aarzookazmi और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी sumeet jain साहब। नहीं आओ सर,
नहीं हाओ भाई, आपने अब एक बात अच्छी शुरू कर दी है, नी हाओ शुरू कर दिया, नमस्ते बंद कर दी।
thank you so much कि आज आप आए हैं। नहीं नहीं, नमस्ते भी किया सर, आपको आपको दिखा नहीं, मैंने तो सब नमस्ते सत श्री अकाल सब कुछ बोला है।
अच्छा फिर ठीक है, मुझे नी हाओ ही सुना है बस।
राजा वो अब चाइना में आपको नहीं सुनाई देगा सर, चाइना में आपको सारी बातें नहीं पता लगती। <laughs> मुझे ये बताइए कि प्राइम मिनिस्टर modi जी जो है वो russia पहुंच गए हैं, आप उनके इस विजिट को कितना इम्पोर्टेंट समझते हैं भारत और russia दोनों के लिए?
पहली बात यह कि russia का और भारत का जो रिलेशनशिप आपको मालूम है बहुत पुराना है। हमारा जैसे आपका चाइना बहुत अच्छा फ्रेंड है, हमारा russia फ्रेंड है, दोनों ही कम्युनिस्ट कंट्री के पीछे लगे हुए हैं हम लोग। लेकिन हमारा जो रिश्ता है आपकी तरह नहीं है।
हम्म
आपका तो है ना लेन लेन का ही फर्क है बस, हमारा लेन और then दोनों है, आपका सिर्फ लेन लेन है चाइना से। और इसलिए modi जी ने इस बार एक ही काम किया, तीसरे टर्म में सबसे पहला काम किया है, चाइना russia का विजिट किया है। इसमें एक ये दिखाने के लिए आ, russia को और है और रहेगा।
आपकी आवाज नहीं आ रही, आपकी आप,
और हम कितनी
आपकी आवाज नहीं आ रही थी सर बीच में।
आ, वो उसमें मेरी बीवी का फोन आ गया था इसलिए कर गई थी। तो तो russia को और दुनिया को हमने ये बताना था कि भाई हमारा दोस्त russia था, है और हमेशा रहेगा। West चाहता है, स्पेशली usa चाहता है कि हम russia से दूर हो जाएं, और भारत ये मैसेज भी देना चाहता है कि हम कभी भी russia से दूर नहीं होंगे। जहां पर हमारा इंटरेस्ट है, स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, हम वहां पे अपने रिलेशन को हमेशा बरकरार रहेंगे, कुछ भी हो जाए। तो कहीं ना कहीं आग लगानी भी जरूरी थी america को, क्योंकि आपको मालूम है कि हमारे इलेक्शंस के अंदर भी उन्होंने बड़ी बार इंटरफेयर करने की कोशिश करी है। और इस बार modi जी ने भी ठान लिया है कि अब मैं किसी की सुनने वाला नहीं हूं, अब मैं वही करूंगा जो मेरे कंट्री के लिए बेनिफिशियल है। और russia के साथ खड़े होना हमारा जरूरी भी है, मजबूरी भी है, ये कह लीजिए। और आ, आज की डेट में पूरी दुनिया में ये जो एक समीकरण चेंज हो रहा है, समीकरण का मतलब मैं समझाता हूँ, हिंदी का वर्ड है, एक बैलेंस चेंज हो रहा है। russia China के करीब आता जा रहा है, और ये इसलिए बैलेंस करना भारत को बहुत ही जरूरी था, West को भी और चाइना को भी। और दोनों को बैलेंस करने का एक ही तरीका था, सीधा बीच में russia आता है, russia पहुंच जाओ।
सेकेंडली, एक और चीज है कि हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है russia के साथ वो बहुत ज्यादा बिगड़ा हुआ है। हम इंपोर्ट करते हैं उससे साठ बिलियन डॉलर का, एक्सपोर्ट सिर्फ कुछ ही करते हैं, जैसे ड्रग्स होती हैं, ड्रग्स वो वाली नहीं जैसी आप एक्सपोर्ट करते हैं दुनिया में, हमारे ड्रग्स का मतलब होता है मेडिसिन, तो हम मेडिसिन को एक्सपोर्ट करते हैं।
मेडिसिन।
हाँ, हम मेडिसिन एक्सपोर्ट करते हैं, आप ड्रग्स एक्सपोर्ट करते हैं, दोनों में फर्क है। मैं क्या समझा दूं क्योंकि इमरान खान के साथ रह रह के आपको कोई कोई ड्रग्स की समझ आती होगी, तो हम मेडिसिन करते हैं। तो इसके कारण जो हमारा जो डिफरेंस ऑफ ट्रेड डिफरेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। अभी भारत भी चाहता है कि हम अपने सामान को russia में और ज्यादा एक्सपोर्ट करना शुरू करें, तो उसके लिए भी modi जी गए हैं। अब एक्सपोर्ट कर नहीं सकते क्योंकि ऑलरेडी जो ट्रेड लाइंस हैं वो ब्लॉक्ड हैं, शिप्स जाती नहीं हैं, तो कोई ना कोई रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको मालूम है कि russia के पास वीटो पावर है यूनाइटेड नेशंस में, तो बात करने के लिए गए होंगे कि भैया मैं कुछ काम बड़ा करने वाला हूं ताकि सीधा कश्मीर से रास्ता russia तक पहुंच जाए और आपको वीटो पावर की जरूरत पड़ेगी, हम जो यूज कर लेंगे।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन सर आप क्या russia से पहले भी आपके टर्म्स सही रहे, लेकिन आजकल तो चाइना के साथ भी लग रहा है कि भारत और चाइना भी मिलकर जो है वो अपनी टेंशन को या जो बीच में उनके जो भी इख्तिलाफ है उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो फिर ऐसे में जो है वो आपको यकीनन कुछ ना कुछ चेंज तो इस रीजन में दिखाई दे रहा होगा।
ऑफ कोर्स देखिए, चाइना को हमने बोल दिया कि बंदे के पुत्र बन जाओ, नहीं तो हमें बड़े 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 जो टेढ़े थे उनको सीधा करना आता है। तो इसलिए वहां पर भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है गर्मी कम हो रही है। और जयशंकर जी तो पता ही आपको, अभी उनके फॉरेन मिनिस्टर वांग यी को मिलके भी आए थे और एस सी ओ में, और वहां पे भी सीधा सीधा बोला है भैया तुम्हारा ट्रेड तुम्हें चाहिए और आज की डेट में अगर सर्वाइव करना है तो तुम्हें ट्रेड की जरूरत है और भारत तुम्हें ट्रेड दे सकता है। अगर ट्रेड करना है तो पहले ये प्रॉब्लम्स को ठीक करो, दो हज़ार बीस में जो तुमने हरकत करी है इसको खत्म करो और अब मिलकर अपने आप भी अपने कंट्री में तरक्की करें, हम भी करेंगे। और ये मैसेज देना भी जरूरी था चाइना को, और चाइना भी चाहता है इस वक्त कि भारत की मार्केट उसके लिए खुल जाए, और भारत ने भी बोल दिया हमारी मार्केट खुलेगी तभी जब आप सीधे होगे, अगर आप टेढ़े चलोगे तो हमें टेढ़ा आना होना आता है। और इसलिए मुझे लगता है कि और जैसे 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 चाइना वीक होता जा रहा है इकोनॉमिकली, चाइना की मजबूरी बन गया है, जैसे हमारे लिए भी एक मजबूरी भी है और दोस्त के नाते भी हम russia जा रहे हैं, चाइना को आज की डेट में ना चाहकर भी हमारे से दोस्ती करनी पड़ेगी। और अगर मैं बार बार बोलता हूं, अगर इस वक्त इतनी स्ट्रांग पोजीशन होने के बाद अगर भारत अपने स्टेक्स को नहीं खेलेगा, अपनी गेम को अपने तरीके से नहीं खेलेगा, तो कब कब खेलेगा? जब आपकी ऐसी पोजीशन होगी।
नहीं नहीं सर, हमारी जैसी पोजीशन बहुत मेहनत करके मिलती है, ऐसे बैठे बैठे नहीं मिल जाती। लेकिन सर साथ ही हम अगर ये बात भी करें कि जो russia यूक्रेन वॉर है उसके शुरू होते पहली बार जो है वो पीएम modi गए हैं russia, तो कुछ बात की जाएगी इस वॉर को रोकने के लिए, इस, इस तरह की जो भी हो रहा है। और एक दूसरा ये कि अभी मैं कुछ देर पहले आप आपसे बात करने से पहले जो है वो मैं देख रही थी कि वहां पे जो लोकल्स यानी जो इंडियंस रहते हैं russia में, वो भी पीएम modi से मिलने के लिए जा रहे हैं।
Modi ji जहां जाते हैं वहां पे इंडियंस तो मिल ही जाते हैं, और वो बहुत बड़ा डायस्पोरा उनको आता भी है, ग्रीट भी करता है, और भारत माता की जय भी बोलेगा वहां पर, जय श्री राम भी बोला जाएगा, जौन सी मर्जी कंट्री पे वो पहुंच जाए तो वो तो चलेगा ही। और हो सकता है कि उन्हें वो आ, कुछ स्पीच भी दें, उनसे मिले भी, और ये सारा कार्यक्रम तो modi जी का होता ही है। But as far as Ukraine Russia war is concern, war आपने शुरू करवाई थी, अंत हम ही करवाएंगे। आपको याद होगा आपका पनौती, बस पनौती बोल दिया इस बार।
हमने कहाँ से शुरू करवाई थी सर?
अरे भाई, जिस दिन इमरान खान गया वहां पे उसी दिन वॉर शुरू हो गया। देखिए आप, तो शुरू तो आपने कराया,
वो इत्तेफाक है, वो हसीन इत्तेफाक हम लोग बोलते हैं, हसीन इत्तेफाक हमने नहीं कराई सर।
तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आप गए और युद्ध शुरू हो गया, तो शुरुआत आपने करवाई, अंत हम हम करवाएंगे। Modi जी गए हैं वॉर को खत्म करवाने के लिए कि यार तुसी पाकिस्तान के पीछे लग के क्यों वॉर शुरू कर लिया, इसको बंद करो और दुनिया को आगे लेके चलो। तो Modi जी ही बंद कराएंगे, चिंता मत करो। आप सिर्फ युद्ध शुरू करा सकते हैं, बंद तो हम ही कराते हैं। जवाहरलाल नेहरू ने भी बंद करा दिया था, जीता हुआ वॉर बंद करा दिया। देख बताओ, ये अगर आप जवाहरलाल नेहरू की जगह पे होते, आप कभी भी युद्ध बंद करके यूनाइटेड नेशन नहीं भागते। ये तो हमारे भारतीयों की हालत है कि जब भी युद्ध शुरू होता है जाके बंद कराने की जल्दी पड़ी रहती है। अभी इतना फायदा हमें russia से हो रहा है, युद्ध चलने दो, लेकिन नहीं, Modi चले युद्ध बंद कराने के लिए। तो देखते हैं क्या होता है।
लेकिन सर फायदा क्या हो रहा है इसलिए कि सारी दुनिया में तो ये कहा जा रहा है कि अगर कहीं महंगाई हुई है, कोई और प्रॉब्लम्स आई हैं, तो उसकी रीजन यही है कि russia यूक्रेन वॉर का रीजन दिया जाता है, साथ ही इसराइल और हमास का बार बार बताया जाता है। तो वॉर कोई अच्छी चीज तो नहीं है, इसकी वजह से तो प्रॉब्लम्स आई हैं, चाहे चाइना हो या पाकिस्तान या भारत, सभी जगह।
हाँ आरजू जी, पहली बात यह है कि हमारे यहाँ पे आटा अभी भी तीस रुपए किलो है, दूध भी चालीस पचास रुपए से ऊपर नहीं गया है। कई कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए उनके कंट्री के जो हुक्मरान होते हैं वो बोल देते हैं कि जी हमारे यहाँ पे दूध दो सौ रुपए लीटर इसलिए हो गया क्योंकि यूक्रेन का वॉर है। तो भाई दूध आपका यूक्रेन से आ रहा है क्या? लेकिन आपके लोग जो है, या आपके लोग नहीं बोलना चाहिए, उस कंट्रीज के लोग जहां पे दो सौ रुपए लीटर दूध है, तीन सौ रुपए का आटा हो गया है, तो वहां पर जो है उन लोगों को समझ नहीं आती है कि भाई ना तो आटा आ रहा है russia से, ना दूध आ रहा है यूक्रेन से, तो उस युद्ध का हमारे यहाँ पर रेट इंक्रीज करने का रीजन क्या है? रीजन ये है कि आपके वहां पे जो पॉलिटिशियंस हैं वो आपको बेवकूफ बनाने के लिए या उस कंट्रीज में बेवकूफ बनाने के लिए ये स्टेटमेंट दे देते हैं कि पूरे दुनिया में जो महंगाई है वो because of Russia और यूक्रेन है, भारत में तो कुछ नहीं है, यहाँ पे तेल पहले से सस्ता है, बेशक आप कहेंगे कि हमें तो डिस्काउंट में मिल रहा है इसलिए तेल सस्ता है, जो भी रीजन है, हमारे यहाँ पे महंगाई नहीं है, बड़ा सब कुछ चंगा भला है। तो इसलिए ये पहले उन कंट्रीज के जहां पर फेंकू तरह के होते हैं ना पॉलिटिशियंस जो ऐसी स्टेटमेंट देते हैं, मुझे लगता है वहां पे उन्हें थोड़ा सा संभल के स्टेटमेंट देना चाहिए, क्योंकि सुमित जैन उनको एक्सपोज करने के लिए अभी जिंदा है।
लेकिन सर आप जिंदा ही रहिए, दो सौ साल उम्र हो, लेकिन सर मुझे ये बताइए कि महंगाई तो ठीक है, आप पाकिस्तान से तो खैर कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हमारे यहाँ तो आप दो सौ कह रहे हैं सर, हमारे यहाँ तीन सौ अस्सी पर लीटर अभी मेरे घर में तो वही आ रहा है। अभी अगर लाने वाला बीच में से पैसे खा रहा हो तो मैं कुछ कह नहीं सकती, लेकिन ये जरूर
तो, तो पहले चेक कर लो, पक्का तो नहीं लेके आ रहा
वही ला।
तभी मैं समझ गया था। ये
लेकिन सर मैं ये भी कह रही हूँ कि भारत में भी महंगाई हुई है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुई है।
पता क्या है, मुझे लगता है कि आप एक तो आपका जो रोल मॉडल है वो राहुल गांधी है, उसका भी भेजा फ्राई रहता है, आपका तो शुरू से ही है। तो इसलिए जो वो स्टेटमेंट देता है वही सुन सुन के आप भी प्रोग्राम बना देती हैं कि भारत में बड़ी महंगाई है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, लेकिन आपको सूट करती है आपके नैरेटिव को, इसलिए आप भी वहां पे हाँकती रहती हैं उसकी न्यूज को, और कोई रीजन नहीं है।
मतलब आपका ख्याल है कि कोई महंगाई नहीं हुई है, मतलब ये सिर्फ राहुल गांधी की स्टेटमेंट आप इसको मानेंगे?
देखिए, जब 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 इमरान खान आपके कंट्री में प्रधानमंत्री था तो लोग उसको बोलते थे कि भाई तुम्हारे कंट्री में बड़ी महंगाई होगी तुम्हारे आने के बाद। वो कहता था, महंगाई कितने महंगाई मुझे दिखी नहीं है। तो जब वो अपोजिशन में आए, पहले दिन में पहली स्टेटमेंट थी, देखिए इनके आने के बाद महंगाई इंक्रीज हो गई है। जब भी कोई पॉलिटिशियन सत्ता में होता है और जब सत्ता से बाहर निकल जाता है, स्टेटमेंट्स उल्टी हो जाती हैं। ये तो दस्तूर है पॉलिटिशियंस का, democracy का यही तो मजा है कि कब झूठ बोलना है, कब नहीं झूठ बोलना, कब कवर करना है, ये पॉलिटिशियंस को समझे। तो ये चलता ही रहेगा, ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं, इसका कोई लेना देना नहीं है। और अगर मैं कहता हूं कि महंगाई हो भी गई, चलिए मैं मानता हूं कि दस साल पहले जो कीमतें थी आज वो दुगनी हो गई हैं, लेकिन सैलरीज भी तो तीन गुना बढ़ गई हैं भारत के अंदर। और अगर हम ऐसे ही कंपैरिजन करेंगे तो सैंतालीस में दस पैसे लीटर, मुझे लगता है एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो दस पैसे लीटर दूध था, तो अगर जब राहुल गांधी की गवर्नमेंट थी रिमोट कंट्रोल वाली, तो जब वो था, जब उसमें मनमोहन सिंह को वो पोल के ऊपर नचवाते थे, तो उस वक्त जो दूध था वो तीस रुपए लीटर था। That means Jawaharlal Nehru के टाइम पे दस पैसे और इनके टाइम पे तीस रुपए, तो महंगाई तो तीन हजार परसेंट बढ़ गई इनके इनके हिसाब से। तो अगर हम ऐसे कंपैरिजन करेंगे ऑफ डिफरेंट टाइम लाइन्स, तो उसका कोई मतलब नहीं है। दस साल पहले दुनिया डिफरेंट थी, आज डिफरेंट है। और यहाँ पर भारत में कितनी तरक्की हुई है, जैसे सैलरीज इंक्रीज हुई है, तो भाई जो ड्राइवर था मेरा वो चार साढ़े चार हजार पे ले रहा था, आज पंद्रह हजार लेता है india में। तो how can you compare कि अगर दुगने प्राइसेस हो भी गए चीजों के, तो आपकी सैलरी भी तीन चार गुना बढ़ गई है।
वो तो सर सब सैलरीज तो नहीं बढ़ गई सर, अगर कोई गवर्नमेंट जॉब में है तो हो सकता है उसकी बढ़ी हो, लेकिन प्राइवेट जॉब में जो लोग हैं उनकी तो सालों से सैलरीज नहीं बढ़ी है।
आप पाकिस्तान की बात कर रही हैं, मैं भारत की बात कर रहा हूँ, दोनों में बड़ा फर्क है।
मैं दोनों जगह की बात कर रही हूँ सर, दोनों जगह की बात कर रही हूँ। बहुत ज्यादा उसमें सैलरी जो प्राइवेट जॉब्स करते हैं उनके लिए बहुत ज्यादा फर्क दोनों जगह नहीं है।
हम्म मैं खुद प्राइवेट कंपनीज में ही काम करता हूँ, गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं हूँ मैं। और मुझे मालूम है कि सैलरीज कैसे मिलती हैं, कितनी सैलरीज बढ़ी हैं भारत में, और लोगों की जो लाइफ है या ईज ऑफ लिविंग है वो कैसे बढ़ा है।
हम्म।
और उसके साथ साथ जो सारी फैसिलिटीज गवर्नमेंट ने अब देनी शुरू कर दी हैं, जो बीच में से धांधली होती थी हर चीज में, वो सारी बंद हो गई है। तो उसमें भी आपकी जो रेजिडुअल अमाउंट बोलते हैं हम लोग इकोनॉमिक्स में या फाइनेंस में, जो रेजिडुअल अमाउंट लोगों के हाथ में बचता है वो बढ़ गया है। तो आप ये नहीं कह सकते कि भारत के अंदर महंगाई है। महंगाई अगर है ये तो उसके पैरेलली आपकी सैलरीज भी बढ़ी हैं। आपकी नहीं, आपकी तो चलो अ, जो है जैसे जैसे देखिए भारत में तरक्की हो रही है, आपकी भी तो इनकम बढ़नी शुरू हो गई। अभी भी पता लगा कि आपको पच्चीस से लेकर अट्ठाईस लाख रुपए महीने के बनते हैं, तो भारत से तो बनते हैं। तो अगर यहाँ पे तरक्की हो रही तो बन रहे हैं आपको भी। हमारे यहाँ पे तरक्की इतनी है कि आपको इतने इतने पैसे महीने के बनने शुरू हो गए।
सर ये जो सस्ता नशा करके आते हैं उनकी बातों पे मत जाया करें, ये जो कच्ची शराब पीने वाले ना, हमारे यहाँ बनती है कच्ची शराब, तो वो वो पीने वालों की बिल्कुल मत सुने पाकिस्तानियों की। लेकिन हाँ, मुझे ये बताइए सर कि अब america में भी अभी इलेक्शंस होने जा रहे हैं और पहले जो प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उनसे तो बहुत अच्छे एक टर्म्स रहे हैं भारत के। खैर दूसरे ये जो <laughs> बाइडेन, उनका मुझे कुछ समझ नहीं आती कि वो कहाँ को जा रहे होते हैं और कहाँ को निकल जाते हैं। तो लेकिन आपके ख्याल से कौन ज्यादा जो है वो स्ट्रांगली आगे आ रहा है और किसकी गवर्नमेंट बनती दिखाई दे रही है america में?
आज की दुनिया में कौन सी गवर्नमेंट आएगी कौन सी नहीं आएगी, मैं पहले बोला है कि इलेक्शंस के दौरान जो पंद्रह बीस दिन पहले होते हैं उसमें कौन सा नैरेटिव स्प्रेड किया जाता है, उसके बेसिस पर गवर्नमेंट्स बनती हैं और गिरती हैं। आपने यू के में देख लिया, स्ट्रांग गवर्नमेंट घेर दी गई, एक नैरेटिव चलाया गया। फ्रांस के अंदर गवर्नमेंट चेंज होनी थी, वहां पर भी नैरेटिव चला गया और वहां पर अभी सिचुएशन जो है बहुत ज्यादा चेंज हो गई है। लगता था कि अ, जो राइट विंग वाले लोग हैं वो आ जाएंगे, नहीं आ पाए। तो america के अंदर भी अभी तक तो यही लगता है कि ट्रंप आने वाला है, लेकिन बाइडन भी बहुत बड़ा लिबरांडू है, वो इतनी जगह जल्दी से हार मानने वाले नहीं है। वो कोई ना कोई धांधली करेंगे, कोई ना कोई उल्टा सीधा काम करेंगे इलेक्शन को जीतने के लिए। दो हज़ार बीस में भी किया था, अभी भी कर लेंगे, उनको क्या फर्क पड़ता है। और इसीलिए उन्होंने अपने बॉर्डर भी खोला हुआ है, जिसको आना है आ जाइए, आपके पास वोटर आईडी नहीं भी है तो भी आप वोट कर सकते हैं। america में तो इतना बुरा हाल है कि उन्होंने अपना वोटर बैंक वैसे ही बनाया है जैसे आ, ये वाला है अपने वही मुसलमानों को इंपोर्ट कर करके, तो ਸਾਨੂੰ वोट दे दो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, पैसे दे दांगे। अब मुसलमानों को तो फुरी चाहिए, आपको तो पता ही है, उसी डी एन ए से आती है।
<laughs> सर क्या बार बार आप हमारे हमारे यहाँ टक्कर ना मारा करें, आपको पता है ना हमारे बड़े खतरनाक लोग हैं, थोड़ी एहतियात करें, क्योंकि मैं जब आपके साथ शो करूंगी और आपकी सरी नहीं होगा तो हम हमें हम क्या किससे बात करेंगे बताएं, जवाब कैसे आएगा आपका? मुझे तो ये समझ नहीं आती।
देखो, जिहादियों के खिलाफ जिहाद मैंने भी शुरू किया हुआ है, चिंता मत करो।
<laughs> मैं वही, जैसे मेरे एक और दोस्त है, उनको भी एक, एक टाइम पे पाकिस्तान से उनको बड़ी धमकियां जा रही थी, तो वो सर तन से जुदा जुदा कर देंगे, ये कर देंगे, बलोचिस्तान साइड से उनके बड़े पुतले शुतले जलाए जा रहे थे उनके। तो उनके दोस्तों ने उनको उन्होंने बताया तो वो कहते हैं वो तो ठीक है मगर तुम खाना कैसे खाओगे। तो आपके साथ भी वही वाला प्रॉब्लम था मुझे कि खाना कैसे खाएंगे और शो में जवाब कैसे देंगे। सर बड़ा अजीब लगेगा मुझे देख के, ऑडियंस को बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा ख्याल किया करें।
आप चिंता मत करो, सर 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 तन से जुदा भी हो गया तो भी बोलना बंद नहीं करूंगा मैं।
वो तो पता है सर, मगर प्रॉब्लम ये है कि वो दिखाएंगे कैसे हो। <laughs> मुझे ये समझ नहीं आ रही कि वो सीन क्या बने। तो वाह, अल्लाह ना करे कैसी बातें कर रहे हैं, लेकिन हम लोग भी पागल है वैसे। लेकिन सर या america और russia में बैलेंस कैसे करेगा भारत? मेरे ख्याल है दोबारा टॉपिक पे आ जाते हैं, इससे पहले लोग कहते हैं अपनी गप्पे मारनी शुरू कर देते हैं। तो क्योंकि दोनों जाहिर है कि अगर हम होते तो हमें तो इधर से भी काम है, हमें तो उधर से भी काम है, हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन भारत कैसे बैलेंस करे?
पहली बात है कि हम बैलेंस पहले से कर रहे हैं, russia के साथ भी हमारे रिलेशन सदियों से हैं, आज से नहीं है। america से नए नए बने हैं जब से उन्होंने आपका पीछे छोड़ा है, और आपका जब पीछे चल रहे थे तो हमने बोला कर लो, कोई बात नहीं, आपको भी स्वाद आ जाएगा। हमें तो पता ही है, हम तो हजार साल से सहन कर रहे हैं आपको। तो इसलिए america ने जैसे ही पला छोड़ा तो हम उन्होंने हमारा हमारा हाथ पकड़ने की कोशिश करी है। हम भी सोच रहे हैं कि उसके ऊपर ट्रस्ट किया जाए या ना किया जाए, क्योंकि हम भी दूसरों की गलतियों से सीखते हैं। हमने देख लिया कि पाकिस्तान को उन्होंने बड़ा पोलो पोलो जो कहते हैं पाला परोसा, कंटेनरों में पैसे दिए। ये जो स्टैंड सोने के बने हैं उसी से बने हैं। मैं बार बार रिपीट करना जरूरी होता है ताकि लोगों को पता लग जाए कि जब
ऐसे चार हैं सर, ऐसे चार और बनवा रही हूँ, आ जाएंगे।
हाँ हाँ, तो इसी इसीलिए मैं बार बार रिपीट भी करता हूँ ताकि लोगों को समझ आए, उनके दिमाग में बैठ जाए कि सोने के जो होते हैं स्टैंड कैसे बनते हैं। तो america ने आपके साथ जैसे आपको यूज किया, हमने भी देख लिया कि america सिर्फ यूज कर सकता है, दोस्ती निभा नहीं सकता। तो इसलिए हम थोड़ा सा स्लो भी चल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि उनके साथ रिलेशन अच्छे हों, क्योंकि उनको भी जरूरत है भारत की, हमें भी जरूरत है अमेरिकन टेक्नोलॉजीज की। तो बैलेंस करना भारत से अच्छा कोई और कंट्री नहीं कर सकता। हम लोग अगर इसराइल और सऊदी अरेबिया को बैलेंस कर सकते हैं तो russia और america बायां का खेल है हमारे लिए, और ये चलता रहेगा।
यानी ये चलता रहेगा। लेकिन सर जाहिर है कि पाकिस्तान की तरफ भी आते हैं लास्ट में और बात करेंगे पाकिस्तान की, तो modi जी की नई सरकार जो आई है, हमें बड़ा इंतजार है कि कब पाकिस्तान की तरफ बात करते हैं, कब हमें कहते हैं कि आओ बैठते हैं चाय पीते हैं, कब होगा ये?
बस आपके मुंह में घी शक्कर। कब पाकिस्तान आएंगे? अब बहुत जल्दी। मैंने आपको पहले बोला था पीओके पास मत जाना, पता लगे आपका ही वहां पे फ्रेम बन गया।
एस सी ओ एस सी ओ की मीटिंग में तो नहीं आ रहे, ये तो मैंने सुना है एस सी ओ मीटिंग में तो नहीं आ रहे।
हाँ, एस सी ओ मीटिंग में गए भी नहीं है। और आपने बोला कि modi जी कब आएंगे, बस पीओके में हम आने वाले हैं, आप वरी मत करो। छह महीने का टाइम हमने दिया हुआ है ऑलरेडी, तो पीओके से ही बात होगी। अब जहां पर झंडा लगाया जाएगा और modi जी वहां खड़े होकर स्पीच दे रहे होंगे। आप भी आ जाना, वीजा लेकर, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ हाँ, आपका मतलब अच्छे ख्वाब, दिन में ख्वाब देख रहे हैं आप। वैसे आप हैं कहाँ सर? जाते जाते ये तो बता दीजिए कि आप कहाँ पे हैं, मतलब ये आज आपकी पूरा बैकग्राउंड चेंज हुआ हुआ है, घर से निकाल दिया क्या किसी ने?
बैकग्राउंड तो मेरी तो बैकग्राउंड में से चेंज होती है, लेकिन आज मैं कॉफी पीने आया हूँ क्योंकि Coffee With Sumeet Jain का टाइम है, तो कॉफी पीने आया हूँ। क्या ये भी अलाउड नहीं है?
सर इतनी गर्मी में कॉफी पी रहे हैं, क्या हो गया?
नहीं, कोल्ड कॉफी क्या होता है कि आप कभी गई नहीं होगी ना कॉफी शॉप में, तो कोल्ड कॉफी मिलती है यहाँ पर, और कोल्ड कॉफी ले रहा हूँ मैं।
अच्छा, कोल्ड कॉफी,
मुझे लगता है आप कभी कॉफी शॉप में गई नहीं है ना, किसी ने इनवाइट किया आपको कभी।
बिल्कुल सही समझा है आपने। मुझे मैं कॉफी पीती ही नहीं हूँ, <laughs> चाय थोड़ी बहुत पी लेती हूँ, क्योंकि वो भी modi जी की वजह से चाय पी लेती हूँ। modi जी ने कई बार कहा है मुझे कि भारत आओ हम तुम्हें चाय पिलाएंगे, तो मैंने कहा हाँ देखूंगी, टाइम मिला तो जरूर।
हाँ, मुझे भी मुझे भी फोन करके मुझे मुझे भी फोन करके बोला था कि इनको बेवकूफ बनाना बड़ा आसान है मेरे लिए।
तो बहरहाल सर <laughs> बिल्कुल, हम सिर्फ चाय के कप पे तैयार हो जाते हैं। आपके पायलट को भी चाय पिलाई थी सर, ऐसी क्या बात है, चाय बहुत है हमारे यहाँ, वो देखा होगा,
मुझे मालूम है, मुझे एक ही एक ही चाय पिलाई थी अभी तक, उसका जो सेक है आपके कंट्री में दिखाई दे रहा है।
ऐसा ही लगता है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.